नमस्कार दोस्तों, आप सबका आप सभी के चैनल SK PLUMBING WORKS में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने अपना ही चैनल SK PLUMBING WORKS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिससे नई वीडियो आने पे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोग के बीच में एक प्लम्बिंग का नया वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों, कहीं-कहीं जो Seat Cover है कस्टमर के यूज़ करने के द्वारा उसका जो पार्ट्स है टूट जाता है और टूट जाने के बाद दोस्तों जो Seat Cover है वह पूरा यहाँ वहाँ हिलता है और नीचे भी गिर जाता है। और दोस्तों इसके अंदर का जो पार्ट है वह पूरा प्लास्टिक का होने के कारण यह नया भी चेंज कर दे तो जल्दी टूट जाता है। तो दोस्तों इसको हम लाइफ टाइम के लिए कैसे रिपेयर करें जिससे इस Seat Cover में कभी भी रिपेयरिंग या मेंटेनेंस नहीं आए, तो आज मैं उसी के बारे में आप लोग को बताने वाला हूँ। अगर कहीं भी अगर Soft Closer Seat टूट गया हो तो उसे प्लम्बर भाई इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, कभी भी मेंटेनेंस नहीं आएगा। तो दोस्तों इसमें जो Seat Cover है इसमें दोस्तों मार्किंग कर लेना है, इसको हम अब स्क्रू से फिट करेंगे। तो दोस्तों ऐसा मार्किंग करना ताकि वो जो सेंटर सेंटर है वो आपको मैच हो जाए स्क्रू में टाइट होने के बाद। तो सबसे पहले हम मार्किंग वाले जगह पे ड्रिल मशीन से होल कर लेते हैं। दोस्तों होल इतना चौड़ा करना है जिसमें आपका पचहत्तर आठ का हाफ थ्रेड स्क्रू चले जाए। तो एक साइड हमने इसको होल करके ले लिया है, अब वैसा ही सेम हम दूसरे साइड भी होल करके ले लेंगे। ध्यान रखना दोस्तों बाहर साइड से ही होल करना है। दोस्तों ड्रिल मशीन करने के टाइम थोड़ा यहाँ वहाँ मशीन जाएगा तो आप स्क्रू से पहले वहाँ पे मार्किंग कर लें ताकि ड्रिल मशीन का बिट है यहाँ वहाँ नहीं भागेगा और होल करने में एकदम आसानी होगी। तो अब हम दूसरे साइड भी उसी तरह से होल कर लेंगे। तो दूसरे साइड भी होल हो गया और स्क्रू डाल के हम चेक कर लेंगे तो स्क्रू इजीली जा रहा है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ऊपर का पार्ट है उसको हम उस जगह पे रख देंगे और माप ले लेंगे। अब दोस्तों जो Soft Closer Seat Cover का जो होल्डर वाला पार्ट है अब उसमें भी हम होल गिरा के ले लेंगे, क्योंकि जो बाहर से स्क्रू है इसी के अंदर जाके पकड़ेगा जिससे अपना Seat Cover फिट हो जाएगा। तो दोस्तों जो अंदर का भाग है होल्डर उसमें भी हम ड्रिल मशीन से होल करके ले लेंगे। दोस्तों इसमें थोड़ा पतला वाला बिट से होल करना है ताकि जो स्क्रू है इसमें एकदम टाइट फिट हो और बाहर से आपका स्क्रू लूज जाना चाहिए। दोस्तों खाली अंदर आपका जो है पतले वाले बिट से मारना, वन एट का बिट से आप जो इसका होल्डर है उसमें आप वन एट के बिट से मारना। तो दोस्तों होल जो है वह मार के हो गया दोनों साइड। अब इसको हम इसमें फिट करके अब बाहर से जो है स्क्रू हम टाइट करेंगे।
जी हाँ दोस्तों, आपको पचहत्तर आठ का हाफ थ्रेड स्क्रू से इसे टाइट करना है। तो हम पहले एक साइड टाइट कर लेते हैं अच्छे से। तो दोस्तों एक साइड टाइट हो गया है, दूसरे साइड भी हम सेम टाइट कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आपका Seat Cover कहीं भी अगर इस तरह से टूट गया हो पार्टी का, तो आप इस तरह से स्क्रू से आप इसे फिट कर सकते हैं। दोस्तों ये लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। दोस्तों कहीं पर भी Soft Closer Seat Cover में इस तरह से आप आइडिया जुगाड़ लगा सकते हैं। पर दोस्तों एक बात है, जो Soft Closer Seat Cover है वह थोड़ा एकदम सॉफ्टली नहीं क्लोज होगा, थोड़ा फास्ट क्लोज होगा। बस इस बात का ध्यान रखना। और बाकी आपका जो Seat Cover है वह लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। तो दोस्तों हमने जो स्क्रू है वह टाइट कर लिया है दोनों साइड से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह हमने रिपेयर करके ले लिया है। तो इस तरह से देखिए जो है स्क्रू अंदर से दिखेगा, पर जो है पार्ट एकदम मजबूत हो गया। अब यह दोस्तों कभी भी नहीं टूटेगा, जब तक प्लास्टिक ना टूटे ऊपर का Seat Cover तब तक यह स्क्रू तो टूटेगा ही नहीं। तो यह लाइफ टाइम के लिए हो गया। तो दोस्तों इस तरह से आप Seat Cover को रिपेयर कर सकते हैं। इस Seat Cover को रिपेयर करने के लिए आपको पचहत्तर आठ का दो हाफ थ्रेड स्क्रू चाहिए और ड्रिल मशीन चाहिए और वन एट का बिट और थ्री सिक्सटीन का दो बिट चाहिए और फिर स्क्रू ड्राइवर चाहिए। ये तीन चीज़ आपके पास हो तो आप इस Seat Cover को आराम से इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। आज मुझे इसी के बारे में आप लोग को बताना था। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे बहुत सारे प्लम्बिंग के नए नए वीडियोस लाता रहूँगा। इसी तरह फिर से आपसे नई वीडियो मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।